Hello everyone, welcome to all of you, मैं बर्व नवस्ति आप सभी कर जी एस गुरुवेट बार फिट से आपका वेल्कम करता हूँ दोस्तों प्रधान मंतरी नरेन मूदी जब से यूरोप की आत्रा पर से आए है तब से एक वर्ड बहुत ज़्यादा वाइरल हो रहा है और यह वर्ड है नौडिक आप सभी का मुझसे सवाल पिछले कुस टाइम से आ रहा है किसे नौडिक कंट्रीज क्या होते हैं इस विडियो में आपको नौडिक कंट्रीज और साथ ही साथ इसकेंडी नेविन कंट्रीज के बारे में भी उता हूंगा तो दोनों ही ग्रूप ऑफ कंट्रीज हैं दोनों में कुछ डिफरेंसेज हैं और दोनों के बारे में समझेंगे Nordic countries क्या होते हैं और Scandinavian countries क्या होते हैं तो सबसे वहले हमारे सामने यह है globe और globe मैं आपको भारत इस टाइल पर दिख रहा होगा यह है हमारा प्याना भारत अब इससे west की ओर चलना शुरू कर दो क्योंकि बोलते हैं ना कि पिछले कुस टाइम में भारत में पास्चार ते सब्टाव बहुत ज्यादा आच चुकी है तो west की दर चलना चुरू करते हैं तब हमें European countries मिलेंगे किदर आप जैसे ही west में आते हो तो यह आपके Gulf countries हो गए और यह आपका Africa हो गया आपको Africa के जस्ट ऊपर जाना है क्योंकि यूरोप अफ्रीका के जस्ट ऊपर है क्योंकि आप जैसे ही आगे निकल जाओगे तो यह देखे यह आपको अमरीका मिल जाएगा यह नीचे South America है और ऊपर यह North America है तो वापस जाओ यहीं पर और अफ्रीका के ऊपर चुको जैसे ही आप अफ्रीका के ऊपर आऊगे तो यहां पर आपको जैसे ही गलेशियर दिखने लगे इसको पर दो जूम और यहां पर पर प्र्टीकुलर उस जिगह पर बहुँद गहें जहां पर आपको क्या दिख रहा है चीओ अब सबसे पहले आप बात किया समझो नॉडिक कंट्री जो है यह पांच देशों का समूँ है मैंने क्या बोला जूडिक कंट्री पांच देशों का समूँ है नावेग, डेनमार्क, स्वेडिन , फिन्लेंड और आइसलाइड मतलब नीचे वाले सारे यह हटा जो इतना आपको देखना है Denmark, Norway, Sweden, Finland और island, Iceland, इतना आपको दहान रखना है यहाँ पर अब इसमें से Scandinavian countries कौन से हैं Scandinavian countries में तीन देश आते हैं कौन कौन से, बीच के तीन देश एक तो Denmark आ जाएगा, दूसरा Norway आ जाएगा और तीसा यहां पर स्वुडन आ जाएगा तो यह तीन जो बीच के देश है यह हैं इसकेंडिनेदित पहली चीज यह समझे लो स्केंडिनेडियन कंट्रीज इन तीन देशों को क्यों बूलाइयता है देखिए इसकेंडिनेडियन पैनिंसुला है बेसिकली यह नीचे यहां प तीन तरफ पानी से घिरी हो उसको बोलते हैं जैसे कि अमारा दक्षण घारत है यह अपने आप पे पैनिसुला है दक्षण घारत में जब आप जाते हो तो आप देखते हो लेफ्ट एंड पे अरेवियन ओशियन है राइड एंड पेंगॉल है और नीचे की तरफ हिंद महासा है तो वो भी क्या है एक पैनिसुला है से किเรา अगर लेची आप तो नर्वे स्वीदर और डेनमार्क तीनों को मिला दें तो ये ऊ Representatives ऀंट गरा हुआ है नीचे वाला इसली ऐसा में आ हिए पानी से घिरा हुआ हुआक यह तुन अब सवाल रुखता है कि नौडिक कंट्रीस का नाम नौडिक है क्यों इसको लिअ California क्यों प्र置रों बरकते दिन्घ हनाक के लिए यहां पर शतापडी की तो उस ठाइम पर इन सबी देशों में नमार्क, इनकी कापिल हुआ करती थी इसकी culture, language यह यहां पर सबसे पुरानी है, मतलब इन सभी देशों में अगर आप देखोगे, इस पूरे रीजर में देखोगे, तो Denmark यह एक ऐसी जगह है यहां पर, जिसकी सब्विता सबसे पुरानी है, जैसे हम मान लेते हैं, भारत के अंदर सबसे पुराना शहर कौन सा है, तो केवल भारत के नहीं, पूरे विश्च के अंदर सबसे पुराना शहर वारांसी माना जाता है, बनारस, तो विश्च का सबसे प्राचीन शहर इसको बलाता है, तो अल्टिमेटली जो भारत की सब्वि और नौर का मतलब देनान कर जितने भी नौर्थ वाले कंट्रीज उनीस को नौडिक कंट्रीज के नाम से लहा गया तो Denmark के North में आपको Norway भी दिख रहा है, उबर उत्तर की तरफ Sweden भी दिख रहा है, Finland भी दिख रहा है, और Iceland भी दिख रहा है, इस वज़े से यह सारे countries क्या कहे जाते हैं, Nordic countries, अब एक चीज़ और समझे, यह तो basic जातर countries है, मतलब proper countries हैं, जिनमें population भी है, agriculture भी है, इनकी एक 5 basic countries में इसलिए नहीं हो जाता है, क्योंकि Greenland का जादा रहसा बर्फ से डखा हुआ है, और यहां की जो population है, कितना बड़ा एरिया होने के बाद भी केवल 55,000 के आसपास की इसकी population है, अब इसके अराबा अगर बात करी जाए, तो Nordic countries में दो और चीज़े आती है, मतलब यहा आइलेंड को फोरे आइलेंड का जाता है, क्या होला आता है, यह भी Nordic countries का हिर्सा है, और इसके बाद यहां पर Finland और Sweden के बीच में जो आपको हिस्सा लिख रहा है, यहां पर भी छोटे-छोटे आइलेंड है, इन सभी को A Island के नाम से जाना आता है, या फिर A Land के नाम से जान नाम के North में जितने भी countries हैं, उन सभी को Nordic countries बोला आता है, यह हमारा हो गया Denmark, तो Denmark तो पहरा country हो गया, दूसरा हो गया Norway, तीसरा हो गया यहां पर Sweden, चौता हो गया Finland, और पांचवा हो गया Iceland, यह पांस तो प्रॉपर आपको दिखाई दे रहे हैं, इसके अलाबा मैंने आप चुटे चुटे आई-लाइन है, यह A-लाइन के कहलाते हैं, यह भी Nordic का ही इस्ता है, इन सभी countries का आपको जो इतिहास है, वो हमें देखने को बलता है, ईसा मसी के जन्म के बाद, हाना कि अगर इतिहास की बाद करी जाए, तो करीब 1000 AD के आसपास, जिस टाइम पर भारत में म पज़ा करने के बाद, इनकी जो इमेज है, यह इन Nordic countries में खराब होने लगती है, किसी? Sweden की, क्यों? क्योंकि वजिया तुमने दूसरे का घर आतिया लिया है, तो तुमारी condition तो खराब होगी होगी, इमेज तुमारी खराब होगी, जिसकी वज़े से Sweden के साथ कोई भी देश यहां पर व्यापार नहीं करने लगता है, मतब डेनमार्क इनको बाइकाउट करने लगता है, नौर्वे भी इनको बाइकाउट करने लगता है, और आइस्वाइन के लोग भी इनको बाइकाउट करने लगते हैं, काफी टाइम के बाद, जब स्वेडन की एकोनोमी इस वज जुल कर रहेंगे और इसके एमेज में स्वीडन को फिल्लेंड को आजाद करना होगा फिल्लेंड को यहां पर आजादी दे जाती है और यह सारे कंट्रीज एक जो यहां पर हो जाते हैं ज्यारा दिन तक फिल्लेंड की एक खुशी रह नहीं पाती है उसके बाद रशिया की द बुरी हो चली थी और इनको फिलनेंड को आजादी देनी पड़ती है फिलनेंड यहां पर आजाद होता है 1918 में इसके अलावा अगर बात कही जाए तो डेन्मार्क जो है यह ऐसा बोला आता है जब आप मौडिक कंट्रीज का इधिहास पड़ोगे तो आपको समझ आएगा कि हमेशा से यहां पर जितने भी किसाई समुझाय रहा करते थे उन सभी के एविस से डेन्मार्क को ही अपनी कैपिटल माना जाता था पुराने टाइम पर प्राचीन काल में डेन्मार्क की ही सबसे जादा मानेता हुआ पड़ती इसी वज़े से आज की डेट में इन सभी को ड इन और होता है को से काम को करने वाला ही इन सब की काम नहीं करने वाला है इसने क्या किया Sweden को independent declare कर दिया हाला कि यहां पर ऐसी कोई बात नहीं थी कि यह सारे country Sweden के उपर अपनी monopoly चला रहे थे लेकिन इसको सिर्फ और सिर्फ अपने Sweden से मतलब आज पास किसी विदेश की कोई भी advisory दोर पर भी दखल लगता ही नहीं चाहिए अब जैसे ही Sweden का समराठ Gustavus Vasa क्या करता है Sweden को independent declare कर देता है वैसे ही आप देख रहा हूं यहां से Denmark और Finland की कड़ी टूड जाती है नौरवे और Finland की कड़ी टूड गे क्योंकि बीच में पुरा Sweden लगा हुआ है इसकी वज़े से आने वाले टाइम में अब Sweden क्या है फिर से Finland के उपर क्या करता है अपना कबजा दिखाने लगता है Sweden और Finland के जो राजनीतिक संबंध है वो उसी टाइम पर बढ़ने लगते हैं और ऐसा 1816 तर चलता है और इधर Denmark और Norway एक दूसरे से मिले होते हैं इन दोनों के राजनीतिक संबंध अच्छे होते चले आते हैं तभी आप आज की डेट में भी देखते हो आज की डेट में इंटरनेशनल रिलेशन अगर आपको पढ़ना है तो उसकी आपको हिस्ट्री पढ़नी पढ़ेगी तो उसका रीजन यह था अभी क्या है कि बाद में तो आपको पता ही लग गया है देखें आठवी से लेकर ग्यार्वी स्वताबदी के बीच में यह जो देश हैं इनको वाइकिंग कंट्री के नाम से नहीं जाना जाता था वाइकिंग का मतलब क्या है प्राचीन काल में वाइकिंग का मतलब होता था नाविक और अंग्रेजी में इसको नौर्समैन के नाम से जाना जाता था नाविक इनको क्यों बोलाया था था क्योंकि यहां पर अगर नौर्वे की बात करें, देनमाप की बात करें और आइसलाइंड की बात करें, तो यह जादा तर पानी वाले हिस्तों से लगे हुए है देश, तो यहाँ पर क्या है कि नाविक जादा तर रहा करते थे, और यह नाविक मदद किया करते थे बृटेन की, और इसके अल लगे थे, मतलब पूरे योरोप में एक ऐसा समुधा ये डिकलेयर होगे है, जिसको नौर्समैन, नौर्समैन के नाम से जाना दाने लगा था, कि हाँ यहाँ के लोग यह नाविक हैं, लेकिन धीमे-धीमे करके, जब यहीं के जो नाविक हैं, जो नौर्समैन है, वो जब फ् में थे, यह समुधरी लूट को अंजाम देने लगे, और यहीं से इनकी रपोर्ट डाउन होने लगी, और उसके बाद क्या हुआ, बीच में ही, मैंने आपको स्वेडियन का गयात बताया, कि स्वेडियन के समराठ ने अपने आपको इंडिपेंडनेंट डिकलेयर किया, जि अभी नौटिक कंट्रीज के प्राइम मिनिस्टर से मिले हैं, तो वहां पर पांच देशों में से चार देशों की प्रधान मंत्री इस टाइम पर महिला है, अगर यहां पर सर्फ नौर्वे को छोड़तें, तो बाकी यह चारों कंट्रीज जो नौटिक हैं, इनकी प्राइम तो अभी मेरा काम हो चुका है और आप समझ चुके हो दोनों में क्या अंतर है अब आपका थाम है जिनको नहीं पता है नौडिक कंट्रीज और इसकेंटिनेविन कंट्रीज के बारे में ये वीडियो तुरंच आके उनको शेयर करें और उन्हें भी पता लगना चाहिए क्या इत्रेम से नौडिक और सकेंटिनेविन कंट्रीज में और क्या इनका इतिहास कहता है उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा लाइक का बटन जरूर दवाते जाएएगा बाबाई टेंक केर हैव नाइस डे आपका दिन मंगल में